Hello friends, welcome back to my channel Amriti fashion villa. आज देखिए ये सिंपल सीधी सीधी पट्टियों की हेल्प से कान्हा जी की हम बहुत सी सुंदर सी ड्रेस बनाने वाले हैं। तो चलिए इसे मैं सिल देती हूँ। स्कर्ट में हमें कुछ भी नहीं सिलना है, इसमें हमने डोरी डाल दी है, इसे हम सिल लेते हैं, फिर मैं आपको पहना के दिखाती हूँ कान्हा को। अब देखिए गाइस, मैंने यहाँ पे सब कुछ सिल दिया है। तो सबसे पहले मैं आपको चोली पहना के दिखा देती हूँ। ये इस तरह से आएगी, एकदम सिंपल और आसान तरीके से मैंने इसे बना के रेडी किया है। आप बहुत ईजिली बना लेंगे, अगर आप बिगनर भी हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये देखिए, ये हमने चोली पहना दी। अब हम नीचे की घेर पहनाएंगे। काफ़ी टाइम से कमेंट आ रहा था कि एक कलर की ड्रेस बताइए, एक कलर की। तो देखिए ये एक कलर की ही ड्रेस है, आसानी से आप इसे बनाएं और अपने कान्हा को पहनाएं। और वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप लोग वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। इस टाइम मेरी तबीयत थोड़ी सी ठीक नहीं है, इस वजह से जो है वीडियोस वो एकदम रेगुलर आ नहीं पा रही है, नहीं तो मैं दो दो वीडियो अपलोड कर रही थी। जैसे ही थोड़ी ठीक होगी तो मैं कोशिश करूँगी कि मैं फिर से उसी तरह से वीडियोस आप लोग के लिए लेके आऊँ। ये देखिए, ये ड्रेस हो गई और ये हो गई मैचिंग की कैप। इस पे आप अपने हिसाब से लेस वगैरह भी अटैच कर सकते हैं, जिससे ये और अट्रैक्टिव लगेगी देख के। बाकी आप इस तरह से भी इसे पहना सकते हैं। ये सेम ड्रेस जो है वो दो नंबर को और एक नंबर को भी आ जा रही है, तो आप इस ड्रेस को एक नंबर, दो नंबर और तीन नंबर के कान्हा को पहना पाएंगे। मैंने अभी इसे तीन नंबर के कान्हा को पहनाया है। तो चलिए स्टार्ट करती हूँ वीडियो और देख लेते हैं हमने इसे कैसे बनाया है कान्हा के लिए। ये देखिए, सबसे पहले मैंने यहाँ पे ये ओसवाल का बेबी सॉफ्ट ऊन लिया है। हमारा थ्री प्लाई का ऊन है, ज़्यादा ऊन नहीं बचा है, थोड़ा सा ही बचा है मेरे पास और बहुत ज़्यादा की हमें ज़रूरत भी नहीं है। ये देखिए, सबसे पहले मैं आपको सीधी पट्टी बनाना बताऊंगी, क्योंकि इस ड्रेस में हमें ज़्यादातर सीधी पट्टियाँ ही चाहिए। तो इस तरह से हमें देखिए उनके ऊपर सिलाई रखना है। हमारी नौ नंबर की ये सिलाई है और हम ऐसे करके फंदे को डालेंगे। देखिए, पहला फंदा, ये दूसरा फंदा, ये तीसरा, इस तरह से हमें यहाँ टोटल बाईस फंदे डाले हैं। चलिए डालती हूँ, फिर आगे बताऊंगी क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने बाईस फंदे डाल दिए हैं। अब हम इसे बुनेंगे। हमें उल्टा उल्टा बुनना है दोनों साइड से। तो जब हम स्टार्ट करते हैं तो हमारे पास ये जो छोटा वाला ऊन है, ये देखिए, इसे हम इस तरह से दबाते चलेंगे इसी में। ये काफ़ी लंबा था, इसे मैंने कट करके इतना छोटा किया है। जो हमारा फंदा डालने के बाद ऊन बचा था वही है ये। अगर हम इसे बहुत पास से कट कर देंगे तो हमारी बुनाई खुलने लगेगी, इसलिए हम इसे बहुत पास से नहीं कट करते हैं, थोड़ा सा दूर से कट करके हम इस तरह से इसे दबा देंगे पाँच से छः फंदों तक। उसके बाद आप इसे पास से कट कर सकते हैं। तो देखिए, मैंने पाँच से छः फंदों तक दबा दिया है। अब मैं इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुनते चली जाऊंगी। ये देखिए, ये ऐसे करके ये हमारी पहली सिलाई जा रही है। दोनों साइड हमें उल्टा उल्टा ही बुनना है। तो चलिए अब मैं इसे उल्टा उल्टा बुन के लंबा करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना है। ये देखिए, यहाँ पे हमने इसे ग्यारह सिलाइयाँ बुन दी है उल्टा उल्टा दोनों साइड से। अब बारहवीं सिलाई में हम घटाएंगे। हम दो फंदा एक साथ लेंगे और बुन देंगे। फिर इस फंदे को भी इसी के साथ लिया, इसके साथ एक और फंदा लिया और बुन दिया। फिर वही चीज़ करनी है। ये देखिए, ये इस तरह से ऐसे करके हमें यहाँ पे अपने सभी फंदों को घटाना है। चलिए घटा लेती हूँ। लास्ट में जब एक फंदा रह जाएगा तो मैं आपको नॉट डालना बताऊंगी कि हमें नॉट कैसे लगानी है।
अब देखिए यहाँ पे हमारे पास सिर्फ एक फंदा बचा है, हम इसे ऐसे लंबा करेंगे। लंबा करने के बाद इसके बीच से हम ऊन निकाल के और कट कर देंगे। यहाँ पे एक ऊन को आपको कट कर देना है और दूसरे वाले को पकड़ के खींच लेना है। बस ये आपकी नॉट आ गई। ये देखिए हमारी सिंपल सीधी सी पट्टी रेडी है। इसे हम कैप बनाएंगे अपनी। तो कैप के लिए हमने क्या किया है, हमने यहाँ पे 22 फंदे डाल के और 11 सिलाई बुन के 12वीं में घटा दिया है। तो कैप हो गई। चोली के लिए हमने सेम तरीके से दो पीस रेडी किया। हमने यहाँ पे भी 22 फंदा डाला है। 22 फंदा डाल के हमने इसे 7 सिलाइयाँ उल्टी उल्टी बुनी है और 8वीं सिलाई में घटा दिया है। सेम तरीके से हमारा दोनों पीस रेडी है। तो ये हमारी चोली हो गई। और नीचे की घेर के लिए मैंने क्या किया है, मैंने यहाँ पे 12 फंदा डाल के इसे 170 सिलाइयाँ, 170, 170 सिलाई इसे उल्टा उल्टा बुना है। तो हमें इस तरह का पीस मिल गया है। अब हमें देखिए इसी में थोड़ा सा काम करना है अपने घेर में। क्या काम करना है, हम इस तरह से सिलाई को लगाएंगे। देखिए ये जो एक एक धारी जा रही है यहीं पे हम अपना फंदा उठाएंगे। जब हम दो सिलाइयाँ बुनते हैं तो हमारी एक धारी इस तरह की आती है। तो देखिए इस तरह से ऐसे लगा के हमने फंदे को निकाला। फिर अगली धारी में हम डालेंगे और ये हमने ऐसे किया, ये हमने दूसरा फंदा निकाला। देखिए हमने ऊन को डबल करके दूसरा वाला फंदा निकाला है। ऐसे ही करके हम अपने ऊन को जोड़ते हैं। ये देखिए ये इस तरह से तीसरा फंदा निकाल लिया, फिर अगली धारी में डाला, ये हमने चौथा फंदा निकाल लिया। अब ऊन को मैंने सिंगल कर लिया है। ये देखिए अगली धारी में डालेंगे और ये जो है ऊन हम इसमें दबाते चलेंगे। ये हमने अपना पांचवा फंदा निकाला, फिर अगली धारी में डाला। इसी तरह से हम यहाँ पे अपने सभी धारी में डाल के एक एक फंदा उठाएंगे, पूरा यहाँ से लेके और यहाँ तक उठाना है। चलिए उठा लेती हूँ, फिर आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए मैंने यहाँ पे पूरी पट्टी पे अपने फंदों को उठा लिया है। अब हम यहाँ पे इसे कैसे बुनेंगे, देखें एक, दो और ये तीन, तीन फंदा हमने एक साथ लेना है और इसे उल्टा बुन देना है। ये देखें फिर अगला हम वैसे ही करेंगे। ये देखें तीन फंदे हमने एक साथ लेने हैं और इसे हम नॉर्मल उल्टा बुन देंगे। ये इस तरह से तीनों फंदे को गिरा दें। तीन से हम एक फंदा बना रहे हैं, फिर अगले तीन फंदों को एक साथ लेके और बुन देंगे। इसी तरह से हमें अपनी ये पूरी सिलाई कंप्लीट करनी है और इसके बाद हम इसे नॉर्मल उल्टा उल्टा बुन के थोड़ा सा लंबा करेंगे। चलिए करती हूँ, फिर आगे आपको बताऊंगी हमें क्या करना। ये देखिए घटाने के बाद मैंने इसे तीन सिलाइयाँ उल्टा उल्टा बुन दिया है और उसके बाद इधर से जो हमारा ऊन था उसे देखिए मैंने सुई में डाल दिया है। सुई में इसलिए डाला है जिससे हम यहाँ पे नॉट लगा सकें। ये देखिए थोड़ा सा नीचे डालेंगे और इस तरह से हम नॉट लगा देंगे, क्योंकि इन्हीं फंदों में हम डोरी डालने वाले हैं। तो ये हमने नॉट लगा दी। नॉट लगाने के बाद ऊन को हम यहीं पास से नहीं कट करेंगे, थोड़ा सा आगे निकाल देंगे। ये देखें इस तरह से ये मेरा ऊन जो है थोड़ा सा फर वाला है, इसलिए थोड़ा सा फंस रहा है और मेरी सुई भी जो है वो स्वेटर सिलने वाली नहीं है।
ये देखें, ये इस तरह से हमने कर दिया। अब यहाँ से हम ऊन को कट करेंगे। कट करने के बाद ऊन को डबल कर लेती हूँ, क्योंकि इसी ऊन से हम लगे हाथ अपनी डोरी भी डालेंगे। तो इसे हम डबल कर लेते हैं जिससे ये मोटा हो जाएगा। तो ये मैंने डबल कर दिया। देखिए, डबल करने के बाद यहाँ से सभी फंदों को हम इस तरह से करके अपनी सुई में उतार लेंगे। ये देखिए, ऐसे करके। तो चलिए मैं उतार लेती हूँ। ये देखिए, ये इस तरह से निकल के आ जाएगा। सुई को मैं उल्टी साइड से लगा के इसलिए उतार रही हूँ जिससे हमारा ऊन फंसे नहीं। चलिए सभी फंदों को उतारती हूँ, फिर मैं आगे बताऊँगी क्या करना है। ये देखिए, हमारी डोरी जो है वो यहाँ पे पड़ गई है। अभी हमारा कंप्लीट हो गया है। दोनों साइड से मैंने नॉट लगा दी है जिससे ये निकले नहीं। अब हम ले लेते हैं अपनी चोली। तो दोनों पतला वाला पीस लेंगे और इसे हम आपस में सिल देंगे। यहाँ से यहाँ तक सिलना है और इसमें भी हमें डोरी डाल देनी है। तो चलिए सिल के दिखाती हूँ। देखिए, स्काई ब्लू कलर का ऊन है ही मेरी सुई में, इसी की हेल्प से हम इसे सिल देंगे। अगर आप बिगनर हैं तो भी आपको इसे बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, आसानी से आप बना लेंगे और बहुत खूबसूरत सी ड्रेस रेडी होगी। तो देखिए, यहाँ से यहाँ तक इसी तरह से सिलना है और सिलने के बाद इस तरह से खोलिए और यहाँ पे डोरी डाल दीजिए। कैप के लिए क्या करेंगे, इसे मोड़ना है। मोड़ने के बाद एक सिलाई यहाँ से यहाँ तक लगाएँगे, फिर नॉट लगा देंगे और उसके बाद ये जो गोल वाला हिस्सा है इसे हम ऐसे गोलाई में सिलाई लगा के सिलाई को खींच देंगे और नॉट लगा देंगे तो हमारी कैप भी रेडी हो जाएगी। तो चलिए मैं इसे भी रेडी कर लेती हूँ, फिर मैं आपको दिखाऊंगी सब कुछ एक साथ। ये देखिए, ये हमारी कैप जो है वो सिल गई है, कुछ इस तरह की आएगी। और चोली में भी मैंने डोरी डाल दी है, नॉर्मल ऊन ही डाला है। ये देखिए, इसमें भी दोनों साइड से नॉट लगा दी है। घेर हमारी रेडी ही है। तो चलिए अब मैं इसे आपको पहना के दिखाती हूँ। तो ये देखिए गाइस, यहाँ पे जो है ड्रेस मैंने कान्हा को पहना दी है। आप देख सकते हैं कि कान्हा जी बहुत सुंदर लग रहे हैं। आप भी ये ड्रेस अपने कान्हा के लिए बहुत आसान तरीके से बना सकते हैं। तो आसानी से बनाइए और अपने कान्हा जी को पहनाइए। इसे पहना के मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही दिखा दिया है। तो अगर आपने स्टार्टिंग में वीडियो स्किप कर दी है तो आप जाके चेक कर सकते हैं। I hope मेरी आज की ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके जाइए। अब मैं आपको मिलूंगी इसी तरह की नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए हरे कृष्णा, राधे राधे।